हेलो स्टूडेंट्स, JEE Advanced के अंदर पेपर टू में जो आपका सेक्शन थ्री रहा था वो इंटीजर टाइप क्वेश्चंस का रहा था। यहाँ पर जो क्वेश्चंस हैं हमने देखा कि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स वाले पार्ट से दो क्वेश्चंस पूछे गए थे इंटीजर में। देखते हैं इनके सॉल्यूशंस कैसे होंगे। अगेन क्वेश्चन जो है यहाँ पर मॉडरेट ही रहे थे। Let us start with the solutions. पहली चीज यहाँ पर जो है नॉन नेगेटिव इंटीजर है, पॉजिटिव ही आपका आंसर आएगा। Then plus four और जीरो है, यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग बच्चों नहीं होती है। जरा देखते हैं क्वेश्चंस को सॉल्व करके कि कैसे होगा। पहला क्वेश्चन आप लोग के सामने स्क्रीन पे है। ये ये जो क्वेश्चन था ये क्लास इलेवन से पूछा गया बच्चों। ये जो है यूनिट्स एंड मेजरमेंट से है, units and measurement. Error analysis का एक पर्टिकुलर पार्ट होता है जो आप कर रहे होते हैं। एंड इस क्वेश्चन को मैं इजी ही कैटेगराइज यहाँ पे करूंगा, ठीक है। मैं पहले आपको इसका आंसर बता देता हूं बच्चों। इसका जो करेक्ट आंसर था वो थ्री परसेंट था। Let us understand इसे सॉल्व कैसे करना है। Dimensions of a cone are measured using a scale with least count of this. So least count जो है आपको वो दे रखा है यहाँ पर, that the value of least count is equals to two into ten to the power minus three metres. आगे देखिए, diameter of the base and the height are both measured like this. So diameter की जो मेजर्ड वैल्यू है ट्वेंटी पॉइंट जीरो सेंटीमीटर है। इसे हम कन्वर्ट करके लिख देंगे बच्चों, तो आप अगर मीटर में यहाँ पर कन्वर्ट कर रहे हैं तो twenty into ten to power minus two हो जाता है ये मीटर्स में। एंड आपको ये भी बोला है कि जो हाइट है वो भी सेम ही है, twenty into ten to power minus two metres. Maximum percentage error in the determination of the volume is, तो वॉल्यूम का जो फॉर्मूला होता है we all know that for a cone one by three pi r square into h. But एक छोटा सा कैच इस प्रॉब्लम में था, जब वो एक्सपेरिमेंट कर रहा है या फिर जब वो मेजरमेंट ले रहा है तो उसने डायमीटर का मेजरमेंट लिया है, उसने रेडियस का नहीं लिया है, इसलिए हम भी फॉर्मूले को जो है डायमीटर के फॉर्म में कन्वर्ट कर देंगे। तो रेडियस की वैल्यू जो है बच्चों आप यहाँ पर फटाफट से डी बाई टू लिख लीजिएगा यहाँ पर, एंड देखिएगा कि आपका नया जो फॉर्मूला आ रहा है pi d square h divide by twelve. अब अगर मैं यहाँ पर एरर एनालिसिस की टेक्निक्स लगाता हूँ, that delta V by V is equals to twice of delta D by D plus delta H by H. Percentage में मल्टीप्लाई करने के लिए जो है इसे आप हंड्रेड परसेंट से दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर लीजिए। सो let us सी कि क्या आंसर बनता है बच्चों यहाँ पर, delta H by H into hundred percent and your final answer that is coming here is, देखिए आप बोलेंगे सर डेल्टा डी की जो वैल्यू है least count two into ten to power minus three है यहाँ पे, एंड आपको जो है डायमीटर की value twenty into ten to power minus two दे रखी है।
into hundred plus आप बोल सकते हैं two into ten to power minus three divide by twenty into ten to power minus two into hundred. जब मैं इसे सॉल्व करता हूं तो बच्चों देखना है यहाँ पर ये ten to power minus two ये कट के ten to power minus one रह जाता है, ठीक है। एक जीरो से एक जीरो कट जाता है और ये टेन और ये इसे कट देता है, ये आपका टू यहाँ पर कट जाता है, तो ओनली टू परसेंट ये निकल के आता है। प्लस आगे देखिए यहाँ पर ये कट के जो है ten to power minus one बन जाता है, एक जीरो और एक जीरो यहाँ कट जाता है, ये इससे कैंसिल हो जाता है, टू और टू कट के जो है आपका वन परसेंट यहाँ पे रह जाता है। So I hope you are able to see that यहाँ पर जो फाइनल आंसर निकल के आ रहा है वो two percent plus one percent, हमारा जो फाइनल आंसर यहाँ पर बनता है वो थ्री परसेंट बन जाता है, टू प्लस वन थ्री। इजी ही क्वेश्चन था, बहुत सिंपल था, बस आपको ये देखना था कि आपको जो वॉल्यूम का फॉर्मूला यूज करना है वो pi d square h by twelve use करना है। Let us see the next question guys, ninth question. Language जो फ्रेम करी गई थी यहां पर वो एक टिपिकल JEE Advanced के प्रॉब्लम जैसी लैंग्वेज फ्रेम की गई थी। समझते हैं प्रॉब्लम में क्या दिया है। Ball is thrown from the location x naught y naught. तो मान लेते हैं, अच्छे से डायग्राम बना के मैं आपको समझाता हूं यहां पे कि बॉल जो है किसी point x naught y naught से यहां पर थ्रो की गई, ठीक है। एंड वी ऑल नो कि बॉल को अगर हम थ्रो करते हैं तो वो प्रोजेक्टाइल मोशन जो है फॉलो करती है, ठीक है। आगे देखते हैं, of a horizontal playground with an initial speed v naught at an angle theta naught. तो इनिशियल स्पीड आपको v naught बोली है और एंगल जो है प्रोजेक्शन का वो थीटा नॉट बोला है, so v naught and theta naught. आगे देखते हैं क्या कहा गया है। From the plus x direction, the ball is to be hit by a stone which is thrown at a same time from the location x1 comma y1. तो अगर यहां से x1 comma y1, let us say हम इसी को मान लेते हैं वो point x1 comma y1 that is equals to L comma 0. यहां से हमने स्टोन को जो है ये x naught comma y naught is 0 comma 0, stone को थ्रो किया है यहाँ पे, ठीक है, sorry for that. Let's see, the stone is thrown at an angle of 180 minus theta 1, ठीक है। तो ये जो एंगल आपको दे रखा है जिसपे वो थ्रो किया गया है दैट इज 180। अब देखो जरूरी नहीं है ऐसी फेंके, ऐसा भी हो सकता है कि ऐसा होता ही है, बट ये जो एंगल आपको दिया गया है ये बोला है 180 माइनस थीटा 1 के बराबर। आगे देखते हैं, from the plus x direction, okay ये एंगल प्लस एक्स डायरेक्शन से आपको दे रखा है। सो आपको यहां पर ये चीज समझनी थी कि सर यहां पर जो है, मैं ठीक करके आपको बता देता हूं ये चीज, ये अंदर वाला एंगल नहीं है। अब अगर ऐसे थ्रो किया होगा तो ये एंगल आपको दे रखा है 180 माइनस थीटा वन, तो ऑब्वियस सी बात है अंदर वाला एंगल आपका थीटा वन यहां पर हो जाता है। ठीक है, पढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट, नेक्स्ट हमें बोला है यहाँ पे that from this point with a suitable initial speed for a fixed V naught when theta naught is equals theta naught theta 1 is 45 45, the stone hits the ball after time t1. अगर इन्होंने बोला कि अगर मैं थीटा नॉट को जो है 45 ले लेता हूं और थीटा 1 को भी 45 ले लेता हूं, तो ये सिनेरियो मेरा क्या बन जाता है, अगर दोनों 45 डिग्री हैं तो अगर ये 45 डिग्री हुआ तो बच्चों 45 डिग्री के लिए जो है आपको कैसे थ्रो करना पड़ेगा, आपको मालूम है जब प्रोजेक्टाइल यहाँ पे हिट करता है तो वो आपका सेम एंगल पे ही हिट करता है, तो ये एंगल आपका 45 डिग्री होगा, थीटा 1 45 डिग्री, और ये बाहर 180 माइनस थीटा 1 है। ठीक है, आई होप लॉजिक समझ में आ गया होगा यहाँ पर आपको। इस सिचुएशन के लिए टाइम टी वन लेता है और इस सिचुएशन के लिए 60 30 के लिए टाइम टी टू लेता है। आपको पूछा है in such cases T one by T two का होल स्क्वायर निकालना है। तो देखिए यहां पर कंडीशन क्या है कि जो स्टोन है, stone is thrown at an angle this plus x direction with suitable initial speed, ball is to be hit by a stone, ball और स्टोन को टकराना है। What is the condition of collision? तो कॉलिजन की कंडीशन पे ध्यान दीजिएगा। आप बोलेंगे सर कॉलिजन की कंडीशन होती है कि vertical component of velocity will be equal. ठीक है, तो सर यहां पर सेकंड की वेलोसिटी तो बोली ही नहीं है, देख लेते हैं कुछ लिखा है क्या। सुटेबल इनिशियल स्पीड, मान लेता हूं उस स्पीड को मैं एक्स, एक्स से थ्रो किया। What is the condition of collision? Condition of collision, आपको पता है कि कॉलिजन की जो कंडीशन है आपकी वो होनी पड़ेगी यहां पे that sir V naught sine theta naught is equals to x sine theta one. ये एंगल तो इक्वल है, देखिए 45 45, यहां से समझ में आया कि वी नॉट को एक्स के बराबर होना पड़ेगा। अब टाइम कितना निकल के आएगा आपका, टाइम आएगा that total distance that is L divide by what is the relative velocity of approach. Relative velocity approach जो है आपकी v naught that is cos 45, v naught by root two plus x divided by root two, x cos 45। इसे सॉल्व करते हैं तो आपको पता चलेगा सर ये x ही वी नॉट है, तो two v naught by root two is known as root two v naught. ये आपका टी वन का वैल्यू बच्चों निकल के आ जाता है यहाँ पर। Let us understand the next scenario. Next scenario के अंदर बोला गया था कि सर अब सिचुएशन ऐसी है, ठीक है, जो आपका इनिशियल प्रोजेक्टाइल मोशन पे जो फेंका गया है बॉल वो ऐसे ही जा रहा है, और ये L कॉमा जीरो पे पहुंच रहा है, जीरो कॉमा जीरो से फेंका गया है, यहां से एक स्टोन को फेंका गया। Now the next scenario is, देखना बच्चों ध्यान से, 180 माइनस थीटा वन पे फेंका है एंड आपको क्वेश्चन में कंडीशन दे रखी है कि अब जो है थीटा नॉट 60 है और थीटा वन आपका 30 है। देखिए ये 60 है और यहां पर जो आपने स्टोन फेंका वो ऐसे फेंका है, कितने एंगल पे, 30 एंगल पे। हो सकता है कहीं यहां जाके ये कोलाइड करे इस पॉइंट पे, ठीक है, we don't know कि कहां कोलिजन होने वाला है, पर कुछ इस तरह का सिनेरियो हो सकता है। कुल मिला के बात बहुत सिंपल है कि ये तो we not से ही फेंका गया था, let me से कि ये सर ये वेलोसिटी y से फेंका गया, ठीक है। अगर कंडीशन ऑफ कॉलिजन हमें बनानी है तो vertical components of velocity will be equal, v naught sine 60 is equals to y sine 30। इससे पता चल रहा है कि sir sine 60 is root three by two, ये one by two, y is equals to root three v naught. आपको ये कंडीशन यहां से पता चल गई। नाउ अगर मैं टाइम पूछ रहा हूं कॉलिजन का तो आप बोलेंगे total distance divide by relative velocity of approach, v naught cos 60 plus y cos 30। आप देख सकते हैं यहां पर कि v naught cos 60 is half, so ये we not by two बन जाता है, प्लस y की value root three v naught डालिए आप यहाँ पे, cos 30 is root three by two. जब आप सॉल्व करेंगे तो ये टू we not बन जाता है, L upon two v naught. यही बच्चों आपका टाइम टी टू है। We are very close to the final answer. Finally हमको पूछा गया है यहाँ पर कि sir what we need to do, T one by T two का होल स्क्वायर कर दीजिए। जब टी वन और टी टू को डिवाइड करेंगे तो आपको दिखेगा कि आपका जो आंसर है वो रूट टू निकल के आ जाता है। So T one divide by T two is equal to root two, and जब इसका स्क्वायर करेंगे तो आपको फाइनल आंसर आपका यहाँ पर 2 मिल जाएगा, ठीक है। सो बच्चों इस प्रॉब्लम का आंसर जो था ये 2 था। मैं आपको बता देता हूँ ये कहाँ से पूछा गया है, ये क्लास 11 से पूछा गया है एंड बेसिकली जो है प्रोजेक्टाइल मोशन के यहाँ पर कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल करना था, ठीक है। बहुत बेसिक सा प्रॉब्लम है, इस प्रॉब्लम को भी जो है हम इजी कैटेगरी में ही कैटेगराइज करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपने दोनों क्वेश्चन यहाँ पर समझे। Let us see the question number 10। ये क्वेश्चन मुझे बहुत बढ़िया लगा बच्चों, ठीक है, क्योंकि जिन लोगों को अगर सरफेस एरिया निकालना आता है किसी आर्क, आर्क का मतलब क्या है, सॉलिड एंगल अगर थीटा है आपके सामने और अगर आपको उसका सरफेस एरिया लिखना आता है तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा। Let us understand कैसे। तो मैं आपको बता देता हूं यहां पर क्या किया जाएगा। आपने बोला कि सर अगर मैं आपके सामने जो है इस चीज को बड़े अच्छे एक्सप्लेनेटरी वे में जो है बस समझा देता हूं बच्चों कि अगर आपके सामने कोई ये स्फीयर है एंड यहां पर चार्ज आपके लिए क्यू रखा हुआ है एंड मैं स्फीयर के सिर्फ इतने से आर्क वाले पार्ट की बात कर रहा हूं, यहां पर इस पार्ट में से कितना फ्लक्स पास हो रहा होगा, मुझे यहां पर फ्लक्स की कैलकुलेशंस बच्चों आपको बतानी है। देखिएगा बड़े ध्यान से। अगर ये एंगल थीटा होता है यहां पर तो मुझे पता होता है कि यार इसका जो सरफेस एरिया है, surface area will be given as 2 pi r square 1 minus cos theta, r is the radius. मुझे पता है बच्चों यहां पर दैट 4 पाई आर स्क्वायर अगर कंप्लीट सरफेस है तो मेरा flux Q by epsilon naught होता है। अगर 2 pi r square 1 minus cos theta ये मेरा सरफेस एरिया है तो मेरा flux Q by 2 epsilon naught into 1 minus cos theta, ये मेरा फ्लक्स का वैल्यू हो जाएगा। ठीक है, इसी कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल करते हुए ये फ्लक्स को यूज करते हुए हम आगे बढ़ेंगे। हम कह सकते हैं कि सर यहां पर गिवन है a charge is kept at the central point P of a cylindrical region, the two edges subtends an angle theta as shown in the figure. Theta is 30 degree. तो अब पहली चीज कि सर यहां से फ्लक्स कितना बाहर निकल रहा होगा, ये जो आपका कर्व्ड सरफेस जो है साइड में सिलेंडर का और टॉप सरफेस जो है, तो flux from the top will be equivalent to, देखिए Q by 2 epsilon naught 1 minus cos theta. Cos theta की वैल्यू उसने बोली है कॉस 30 लीजिए। जैसे ही आप कॉस 30 लिखेंगे यहाँ पे तो ये हो जाएगा Q by 2 epsilon naught 1 minus root three by two. बच्चों इतना ही फ्लक्स जो है बॉटम वाले पार्ट से निकल रहा होगा, इतना ही flux. What is the flux at the top is same as flux is equals to at the bottom. ठीक है, अब बचा हुआ फ्लक्स क्या होगा, वो यहां से निकल रहा होगा। ये जो फ्लक्स मैं मार्क करके दिखा रहा हूं आपको, इस फ्लक्स को कहते हैं flux through the curved surface, curved surface area. I can say that net flux is equals to twice flux from the top plus flux from the curved surface area. ये वैल्यू हमें पता है कि अगर एक गॉसियन सरफेस के अंदर if there is a charge inside a Gaussian surface, हमें पता है कि नेट फ्लक्स ये होगा आपका। ट्वाइस ऑफ दैट वैल्यू आप कर दीजिए Q by epsilon naught 1 minus root three by two.
plus flux from the curved surface area. यहां से निकल के आता है बच्चों flux from the curved surface area is root three by two times of Q by epsilon naught. ये फ्लक्स कर्व्ड सरफेस एरिया से बच्चों निकल के आ गया है आपका। अब क्या बोला है आगे देखिए, then the electric flux to the curved surface of the cylinder is phi, ये phi है, ठीक है। If theta is 60 degree, अगर थीटा 60 होता then the electric flux to the curved surface becomes phi by n, where the value of n is equals to. Let us understand कि क्या हो जाता अगर मैं थीटा की जगह 60 ले लेता तो what will be the difference. यहाँ पे 60 आता, cos 60 is half, तो ये वन बाई टू हो जाता, ठीक है। अगर ये वन बाई टू हो जाता तो यहाँ पर मैं वन बाई टू लिखता, अगर मैं यहाँ पे वन बाई टू लिखता तो इधर जाके ये Q by two epsilon naught आ जाता। तो new flux, flux dash from the curved surface area will become Q by two epsilon naught, अगर 60 डिग्री होता तो। एंड वी नो, ये हमें साफ साफ दिखाई दे रहा है कि ये ओल्ड कर्व्ड सरफेस एरिया के फ्लक्स के डिवाइड बाय रूट थ्री है, और यही तो उसने पूछा है कि ओल्ड वाले को डिवाइड बाय रूट एन करना है, तो that n is equal to 3, compare करके हमें पता चल रहा है। सो ये जो आंसर है आपका यहाँ पर दैट्स हाउ 3 हो जाता है। That is the way we need to solve this problem. बच्चों इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो 3 है यहाँ पर। मैं आपको बता देता हूँ ये क्लास ट्वेल्थ के टॉपिक से पूछा गया था। This is from electrostatics, pure electrostatics का क्वेश्चन है, फ्लक्स कैलकुलेशन का। इसे मैं बच्चों मॉडरेट कैटेगरी में कैटेगराइज आप लोग के लिए करूंगा, ठीक है। होपफुली आपको ये बात समझ में आई होगी क्वेश्चन को कैसे करना है। Let's move to the next question, 11th question बच्चों यहां पर देख लेते हैं। अब ये जो क्वेश्चन है अगेन क्लास ट्वेल्थ के टॉपिक से पूछा गया है। This is from geometrical optics. Geometrical optics का बच्चों ये प्रॉब्लम है। ये क्वेश्चन मैं बेहद इजी कैटेगराइज करूंगा आप लोग के लिए। First of all let us understand कि इसका आंसर क्या होगा। बच्चों इसका आंसर जो है यहाँ पर 12 निकल के आ रहा था। 12 is the answer for this problem. देखते हैं इस प्रॉब्लम को करना कैसे है। आप बोलेंगे यहाँ पर equilateral triangular prism P1 and P2 are kept with their sides parallel. इनकी जो साइड्स है बच्चों ये साइड्स पैरेलल है each other in the vacuum as shown in the figure. Light ray enters the prism P1, P1 के अंदर लाइट एंटर करी at an angle of incidence theta such that the outgoing rays undergoes minimum deviation in prism 2. Prism 2 में बच्चों क्या है, मिनिमम डेविएशन यहां पर हो रहा है, ठीक है। If the respective refractive index of P1 and P2 is, तो लिख लेते हैं बच्चों, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमें बताया है रूट थ्री बाई टू, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमें दिया है रूट थ्री। तो इसने बोला है कि थीटा की वैल्यू ऐसी अजीब सी आएगी कुछ, और इसमें आपको बीटा बता देना है, ठीक है। Let us try to use the concept कि जब आपका मिनिमम डेविएशन होता है तो रे कैसे मूव कर रही होती है। We know that condition that minimum deviation पे रे ऐसे मूव करती है, ठीक है। ये यहां पर आपका ये नॉर्मल, ये आपका यहाँ पर नॉर्मल। अगर इक्विलेटरल ट्रायंगुलर प्रिज्म है, लिखा हुआ है कहीं ना कहीं इक्विलेटरल ट्रायंगुलर प्रिज्म, तो एंगल ऑफ प्रिज्म 60 डिग्री होता है और मिनिमम डेविएशन पे ये ए बाई टू के बराबर हो जाते हैं, R one and R two is A by two, ये 30 डिग्री हो जाता है, ये भी आपका 30 डिग्री हो जाता है। ठीक है, अब आगे देखते हैं कि सर ऐसा क्या करें कि यहाँ का एंगल हमें निकल जाए। ठीक है, अब यहाँ पर जब ये आ रहा होगा it is bending towards the normal, तो ये यहाँ से आ रहा होगा कहीं, है ना। हम सबसे पहले ये एंगल निकाल लेते हैं। लेट अस से कि इस एंगल का कहीं अल्फा यूज नहीं कर रखा है, सो लेट मी से कि ये एंगल अल्फा के बराबर है। Let me calculate the value of alpha. Alpha कैसे निकलेगा sir? 1 into sine alpha is equals to अंदर का refractive index root three into sine thirty. Sine thirty half डालेंगे, आपको अल्फा की वैल्यू यहां से बच्चों 60 डिग्री मिल जाएगी डायरेक्टली। चलिए, अगर ये वैल्यू 60 डिग्री मिल गई तो अब मैं यहां पर जो है नॉर्मल ड्रॉ कर रहा हूं। अच्छा, एक बहुत सेम, बहुत सिंपल सी बात बच्चों, अगर दोनों सरफेसेस पैरेलल हैं तो नॉर्मल भी पैरेलल होंगी। ठीक है, अगर ये एंगल अल्फा है तो ये एंगल भी अल्फा होना पड़ेगा, दिस इज ऑल्सो अल्फा। यहां से लाइट रे को अगर मैं कनेक्ट कर देता हूं तो लाइट रे ऐसी, ठीक है, I hope you are able to understand full ray diagram. Light ऐसे गई, ऐसे गई, ऐसे गई और यहां पर it will bend away from the normal, ऐसे चली जाएगी। ठीक है, अगर ये अल्फा है तो अंदर वाला एंगल ये क्या होगा? लेट मी से कि सर ये गामा है, कुछ गामा निकाल लेते हैं। हम बोलेंगे सर यहां पर दैट अंदर का refractive index root three by two into sine gamma is equals to बाहर का refractive index into sine alpha. Sine alpha मतलब sine sixty, sine sixty is root three by two, तो sine gamma is equals to 1 निकल के आ जाता है आपका। कुछ तो सर गड़बड़ करी है आपने, है ना, ये रूट थ्री बाई टू है, ठीक है, ये रूट थ्री बाई टू है, ठीक है, इधर अंदर रूट के अंदर है, तो ये चीज़ ध्यान से देख लेना। यहाँ पे छोटा सा मिस्टेक यहाँ पर हुआ था, इसको हम यहाँ पर बोलेंगे सर ये रूट थ्री बाई टू लिखा हुआ था, ये वन इंटू रूट थ्री बाई ऐसा टू था। तो साइन गामा की वैल्यू बच्चों यहाँ पर जो है वन बाई रूट टू निकल के आती है, gamma is equals to forty five degree. अगर बच्चों गामा 45 डिग्री है तो अब हमें पता है कि सर ये इक्विलेटरल ट्रायंगुलर प्रिज्म है 60, अगर ये 45 हो गया तो बचा हुआ क्या होना पड़ेगा 15। अगर ये 15 हमें पता चल गया तो स्नेल्स लॉ लगा के वापस से हम जो है थीटा की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। लेट मी कैलकुलेट। तो मैं बोलूंगा सर स्नेल्स लॉ इस पॉइंट पे अगर हम लगाते हैं अब, तो हमारी जो इक्वेशन बनेगी वो ऐसे बनेगी, 1 into sine theta is equals to refractive index of the prism that is given as root three by two into अंदर एंगल दे रखा है साइन 15 डिग्री। ठीक है, मैं कह सकता हूं sir theta is equals to sine inverse of root three by two and 15 degree को बच्चों लिखते हैं अपन, देखो 30 डिग्री होता है पाई बाई सिक्स, तो ये हो जाएगा pi by twelve. If I compare this thing with the final result तो आपको दिख रहा है सर यही तो लिखा था root three by two sine pi by beta, तो आपको दिख जाएगा यहाँ पर बच्चों की जो बीटा की जो वैल्यू निकल के आ रही है वो 12 निकल के आ रही है। That is how 12 is the correct answer of this problem. Difficult problem नहीं थी, ठीक है, इजी ही प्रॉब्लम थी बिकॉज ये स्नेल्स लॉ ही तो लगाना है आपको। ठीक है, इस तरह से आप आगे बढ़ सकते हैं। Let us move to the next problem. Twelfth problem देखते हैं। अगेन एक straight forward problem, class twelfth chapter electrostatic potential. मैं इस सवाल को इजी ही कहता बट let us से कि थोड़ा सा मॉडरेट है, वैसे इजी जैसा ही है, मॉडरेट स्लैश इजी प्रॉब्लम। देखिए इनफाइनाइटली लॉन्ग थिन वायर, एक आपको लॉन्ग थिन वायर दिख रहा है यहाँ पर, ये रहा वो वायर जिसको आप देख रहे हैं यहाँ पे। आगे देखते हैं, having a uniform charge density per unit length, lambda की वैल्यू बच्चों आपको दे रखी है यहाँ पर 5 नैनो कूलम पर मीटर। आगे देखते हैं, is passing through a spherical shell of radius 1 metre, shell का रेडियस बच्चों 1 मीटर है एंड बोला है that, uh, 10 nanocoulomb charge is distributed uniformly over the spherical shell. तो शेल के ऊपर का चार्ज बच्चों 10 नैनोकूलम के बराबर है। ठीक है, configuration of the charges remains static, charge flow नहीं कर रहा है, स्टैटिक ही है बच्चों। देन बोला है the magnitude of the potential difference between P and R, तो P एंड आर के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस कितना है ये बोला गया। अब देखिए पोटेंशियल अगर आप निकालना चाहते हैं यहाँ पर due to spherical shell, point अंदर है तो पोटेंशियल होता है वहां पर K Q by capital R. Due to spherical shell point R बाहर की तरफ है तो वो होगा minus K Q by small R. ये तो स्फेरिकल शेल का लिख दिया। अब बात कर लेते हैं यहां पर कि सर मैं पोटेंशियल डिफरेंस निकालना चाह रहा हूं अंदर वाले पॉइंट का और बाहर वाले पॉइंट का due to this straight wire. अब ये भी चीज आपको पता होनी चाहिए सर, वो दिया जाता है two K lambda L N L by Y, ये फॉर्मूला होता है। ये मैं पोटेंशियल निकाल रहा हूं, पोटेंशियल डिफरेंस नहीं। अंदर वाले पॉइंट पे डिस्टेंस कितना है 0.5, 0.5 इज हाफ, और बाहर वाले पॉइंट पे minus two K lambda L N L by वो डिस्टेंस कितना है 2 के बराबर, तो ये 2 लिख दूंगा यहाँ पे। होपफुली बात समझ में आई होगी क्या किया है यहाँ पर। ये दोनों जो है स्फेरिकल शेल की वजह से है और ये पीछे जो आपका स्ट्रेट वायर की वजह से लिखा हुआ है। अगर मैं इसका डिफरेंस निकालता हूं बच्चों तो यहाँ पर के क्यू बाय आर की वैल्यू जो है टोटल रेडियस 1 के बराबर है बच्चों, और ये के क्यू बाई टू के बराबर है, ठीक है। देन अगर मैं यहाँ पर आगे करता हूं तो टू के लैम्डा एल एन, बच्चों ये जो है डिवाइड किया जाएगा दोनों चीजें, L N A minus L N B, तो यहाँ पर जो है आप देख सकते हो टू एल लिखा हुआ है, उसको डिवाइड किया एल बाई टू से, ये रिलेशन बना, इसे सब्ट्रैक्ट किया तो ये के क्यू बाई टू बना, plus two K lambda L N four बना। वैल्यूज डाल देते हैं, देखते हैं फाइनल आंसर क्या आ रहा है। सर के की value nine into ten to the power nine, charge of the spherical shell is ten nanocoulomb, ten into ten to the power minus nine divide by two, plus आगे लिखा हुआ है बच्चों यहाँ पर two K lambda L N four, so two K की value nine into ten to power nine, lambda five into ten to power minus nine, five nanocoulomb per metre दे रखा है, एल एन फोर है ना, एल एन फोर की वैल्यू हम लिख सकते हैं twice L N two, L N two is point seven, तो ट्वाइज एल एन टू डालते हैं, यहाँ पर आया ये value. Let me calculate final answer. Sir ये गया, ये गया, ये हुआ फोर्टी फाइव प्लस ये गया, ये गया, ये हुआ आपका, चेक कर लो भाई यहाँ पर five into two ten, ten into seven, seven, और ये जो है आपका फोर्टीन इंटू नाइन, तो ये फोर्टीन इंटू नाइन यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ये forty five plus fourteen into nine करोगे तो आपका यहाँ पर जो है वन ट्वेंटी सिक्स ये बन जाता है, ऐड करोगे तो ये आपका one one seventy one is the final answer of this problem. That is the way we need to solve this problem. I hope समझ में आया होगा, ये इंटीजर बेस्ड क्वेश्चन था आपका, वन सेवेंटी वन बच्चों इसका आंसर हो जाता है। Let's move to the next problem. मैंने आपको बता दिया ये इजी ही कुछ प्रॉब्लम था, one seventy one is the final answer. Let's see the last question of this section. तो लास्ट क्वेश्चन जो है इस सेक्शन का आपके सामने जो है स्क्रीन पे ये रहा, one seven one is the final answer of this one. Let's see the thirteenth one. Thirteen problem बोला है स्फेरिकल सोप बबल है, तो बच्चों यहाँ पर जो है क्लास इलेवेंथ का लॉजिक था, यहाँ पर आपको यहाँ पर सरफेस टेंशन के अंदर सोप बबल निकालना जो है उसका प्रेशर और रेडियस का रिलेशन आना चाहिए, प्लस कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट जो है थर्मोडायनेमिक्स का भी यहाँ पर यूज होगा। मेरे हिसाब से मैं इसे डायरेक्टली इजी नहीं बोलूंगा, थोड़ा मॉडरेट प्रॉब्लम था, कुछ बच्चों को यहाँ पर जरूर दिक्कत हुई होगी। मैं पहले आपको इसका करेक्ट आंसर बता देता हूं। The correct answer of this problem is 96। बच्चों इसका आंसर जो है 96 निकल के आएगा। यहाँ पर देखते हैं कैसे सॉल्व करना था आपको। यहाँ पर spherical soap bubble inside an air chamber at a pressure P naught. तो एयर चैम्बर के अंदर बच्चों प्रेशर दे रखा है आपको P naught is equals to ten to the power five pascal. आगे देखिए, has a certain radius so that excess pressure inside the bubble is this. तो यहां पर इसकी कुछ बबल की रेडियस है, इसके अंदर एक्सेस प्रेशर की वैल्यू जो है डेल्टा पी की वैल्यू दे रखी है 144 पास्कल, ठीक है। Now the chamber pressure is reduced to this. बाद में क्या हुआ, चैम्बर का जो प्रेशर था वो पी नॉट नहीं रह गया, eight P naught by twenty seven कर दिया गया। अब ये स्फेरिकल बबल है, बाहर का प्रेशर डिक्रीज हो गया है, ठीक है। That the bubble radius and its excess pressure changes, तो बबल की रेडियस भी बदल जाएगी। मान लो पहले रेडियस कुछ आर के बराबर थी तो बाद में बबल की रेडियस जो है आर डैश के बराबर हो जाएगी और बाद में excess pressure delta P dash के बराबर हो जाएगा, ठीक है। In this process all the temperature remains unchanged. Temperature बच्चों अगर कांस्टेंट है तो आपका ये जो है आइसोथर्मल प्रोसेस हो जाता है। आइसोथर्मल जो है आपका ये प्रोसेस है, ठीक है, बहुत ही बढ़िया चीज। आइसोथर्मल प्रोसेस में P one V one is equals to P two V two ये लगाया जा सकता है फॉर द बबल। ये बबल के लिए बच्चों यहां पर लग सकता है क्योंकि टेम्परेचर तो चेंज नहीं हो रहा है। आगे देखिए, बोला गया है that assume air to be an ideal gas and the excess pressure delta P in both the cases to be much smaller. Delta P बहुत छोटा है, ठीक है, okay, then the chamber pressure, the new excess pressure delta P in pascal. तो डेल्टा पी डैश आपको ये निकाल के बताना है हमें, ये प्रॉब्लम है आपके सामने। पहली चीज, एक्सेस प्रेशर कैसे देते हैं? एक्सेस प्रेशर आपने पढ़ा होता है that is given as four T by R, ठीक है। यहां का excess pressure delta P dash is equals to four T surface tension divide by R dash. Spherical bubble जो यहां पर बना है वो सोप का है, लिखा है क्वेश्चन में, इसलिए फोर टी लिया है मैंने यहाँ पे। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं बच्चों यहाँ क्या करना है आपको। आपने बोला P one V one is equal to P two V two कर देते हैं। एक्सेस प्रेशर, बाहर के प्रेशर से ज्यादा प्रेशर होगा अंदर, so what is the pressure inside the bubble? आप बोलेंगे sir P one V one is equal to P two V two के अंदर पहले जो प्रेशर है वो है P naught plus delta P और वॉल्यूम है four by three pi R cube is equals to जो आपका पी टू का जो वैल्यू है यहां पर that is equal to sir, अब वो घट के eight P naught by twenty seven हो गया था, ऐसा कहा गया है, eight P naught by twenty seven plus delta P dash और यहां पर हो जाएगा four by three pi R dash का whole cube. P one V one is equal to P two V two मैंने यहां पर कर दिया है बच्चों। आगे देखते हैं क्या करना है यहां पर। Sir four by three pi, four by three pi ये कट गया, ठीक है। ये लिखा हुआ है रिलेशन हमारा यहां पर P naught plus delta P. अच्छा आर क्यूब को क्या लिख सकता हूं, मुझे मालूम है दैट आप एक्सेस प्रेशर को ऐसे देते हैं फोर्टी बाय आर, तो आर को लिख सकते हैं फोर्टी बाय डेल्टा पी, तो यहां पर डाल देते हैं sir forty by delta P.
Forty by delta P whole cube is equals to यहाँ लिखा हुआ है eight P naught by twenty seven plus delta P dash and आगे देखिए आर डैश को आप डाल दोगे four T divide by delta P dash whole cube. ठीक है, आपको दिख रहा है फोर्टी फोर्टी दोनों जगह पर कैंसिल हो जाएगा, दिख गया होगा होपफुली, फोर्टी और फोर्टी कैंसिल हो जाएगा, क्यूब भी चला जाएगा उसके साथ। देन अब मैं कह सकता हूं कि सर इसने बोला था कि डेल्टा पी जो है वो बहुत छोटा है पी नॉट से, तो ये इक्वेशन आपकी बन जाएगी P naught divide by delta P का whole cube is equals to, ये बहुत छोटा है eight P naught by twenty seven delta P dash whole cube. Sir यहां पर हम अगर कंपेयर करेंगे चीजों को तो हम कह सकते हैं कि sir P naught P naught गया and eight by twenty seven is two by three whole cube, तो यहां पर हमारा फाइनल रिजल्ट बन रहा है one upon delta P whole cube is equals to two third of delta P dash whole cube. जैसे ही कंपेयर करते हो आपका final result delta P dash is equals to two third of delta P निकल के आ जाता है। तो यहां से डेल्टा पी की वैल्यू जैसे मैं इस इक्वेशन में डालूंगा, आई होप ये हमें गिवन है दैट डेल्टा पी की वैल्यू जो है हमारी कितनी है 144 पास्कल। अगर मैं वैल्यू यहां पर 144 डालता हूं यहां पे, that will be 96 pascal. That is the way we need to solve this problem. ज्यादा डिफिकल्ट नहीं था, बट यस बहुत बार बच्चा इस चीज को सोच नहीं पाता कि सर कैसे इस सारे कॉन्सेप्ट्स को एक साथ यूज करना है। एंड फाइनली इसका आंसर जो है बच्चों यहाँ पर 96 निकल के आता है। सो दैट्स इट गाइस, जो आपका न्यूमेरिकल बेस्ड सेक्शन था उसके अंदर इतने ही क्वेश्चन थे। नेक्स्ट अब हम समझेंगे कि आपके जो यहाँ पर पैराग्राफ वाले क्वेश्चन थे वो कैसे आए। Thank you for this.